श्रीगंगानगर जिला सुबह से ही घने कोहरे की चादर में है। मौसम विभाग ने पहले ही श्रीगंगानगर में कोहरे और कोल्ड डे का येलो Alert जारी किया था, जिसका खासा असर भी देखा जा रहा है। घने कोहरे की वजह से विजिबिलिटी घटी है, जिसके कारण सड़कों पर वाहनों की रफ्तार धीमी है, तो वहीं रेल यातायात पर भी इसका सीधा असर देखने को मिला है।
Rajasthan के सरहदी जिले श्री गंगानगर में मौसम विभाग के द्वारा आज घने कोहरे के साथ साथ कोल्ड डे का येलो Alert जारी किया गया है, जो सही साबित होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अभी इस समय हम श्री गंगानगर के रेलवे स्टेशन पर मौजूद है। हम आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाएं तो आप ये देखिए, समूचा श्री गंगानगर रेलवे स्टेशन इस समय घने कोहरे की चादर में लिपटा हुआ है। न केवल रेलवे स्टेशन बल्कि हम कहें कि श्री गंगानगर जिला ही घने कोहरे की आगोश में डूबा हुआ है तो ये बात बिल्कुल ठीक रहेगी, क्योंकि आज जिस तरह से घना कोहरा देखा जा रहा है उससे एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ये कोहरा और कितना घना होगा और साथ ही साथ विजिबिलिटी किस हद तक प्रभावित हुई है। सड़कों पर विजिबिलिटी लगभग लगभग जीरो होने की वजह से यातायात काफ़ी प्रभावित हो रहा है, वाहन चालकों को अच्छी खासी परेशानियां हो रही हैं और या यूँ कहें कि हम वाहनों की जो रफ्तार है वो बिल्कुल बिल्कुल इस कोहरे ने रोक सी दी है। हालांकि न केवल सड़कों पर बल्कि रेल यातायात पर भी इस घने कोहरे का काफ़ी असर पड़ रहा है। न केवल उत्तरी Rajasthan में बल्कि जिस तरह से उत्तरी भारत में दिल्ली की बात करें, हम पंजाब की बात करें, हरियाणा में बात करें, तो यहाँ पर इस समय हार्ड कपकपा देने वाली ठंड के साथ साथ जिस तरह से घना कोहरा पड़ रहा है उससे रेल यातायात भी अच्छा खासा प्रभावित हो रहा है। श्री गंगानगर से अंबाला जाने वाली ट्रेन को रेलवे प्रशासन के द्वारा 1 दिसंबर से 29 फरवरी तक के लिए पहले ही कैंसिल कर दिया गया है। तो वहीं दिल्ली, कोटा, पंजाब, झालावाड़ से आने जाने वाली ट्रेनों का संचालन भी अच्छा खासा प्रभावित हुआ है। कुछ देर पहले ही दिल्ली से चलकर गंगानगर आने वाली तिलक ब्रिज एक्सप्रेस पहुंची है, यानी कि वो अपने निर्धारित समय से तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट की देरी से गंगानगर पहुंची है। तो ऐसे में अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस समय श्री गंगानगर जिले में सर्दी का जो ट्रिपल अटैक है, दिन और रात के तापमान में गिरावट है, हल्की ठंडी हवाएं चल रही हैं और साथ ही साथ में ऊपर से घना कोहरा कहीं ना कहीं श्री गंगानगर वासियों की मुश्किलें बढ़ा रहा है। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक और कृषि विभाग के मुताबिक ये मौसम अभी तक तो खेतों में खड़ी रबी की फसलों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, लेकिन आने वाले दिनों में यदि ये ठंडी हवाएं थोड़ी तेज़ होती हैं या पारा और ज़्यादा गिरता है या जमा बिंदु की तरफ बढ़ता है तो निश्चित है कि सरसों की फसल के लिए नुकसानदायक हो सकता है। साथ ही साथ एहतियातन प्रशासन ने पाँचवीं तक के बच्चों की स्कूलों की छुट्टियां 11 जनवरी तक की हुई है और आंगनबाड़ी वाले बच्चों की भी 13 जनवरी तक छुट्टी की हुई है। तो ऐसे में News18 अपने सभी दर्शकों से अपील करता है कि यदि वो इस घने कोहरे के दौरान अपनी गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो अपनी गाड़ी की हेडलाइट और फॉग लाइट आवश्यक रूप से ऑन रखें और अपनी गाड़ी की रफ्तार पर भी काबू करके रखें ताकि घटी हुई विजिबिलिटी के कारण होने वाले हादसे को टाला जा सके। अशोक शर्मा, News18, श्री गंगानगर।